दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचार देश एवं राज्यों की 10 बड़ी ताजा खबरों में। जी हां दोस्तों, आज के मुख्य समाचार सुबह से लेकर शाम तक की 10 बड़ी खबरें जानेंगे सिर्फ 10 मिनट में, इसीलिए मेरे प्यारे भाइयों और बहनों वीडियो को अंतिम तक जरूर देखिएगा। तो दरअसल दोस्तों आज की बहुत ही बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है कि दरअसल राशन कार्ड धारकों के लिए मोदी सरकार ने कर दिया है बड़ा ऐलान, अब गेहूं की बजाय सीधे मिलेगा आटा, बस करना होगा ये काम। अगर आप भी राशन कार्ड धारक हैं तो राशन कार्ड धारकों के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट आई है। आखिरकार यहां पर किन किन लोगों को अब गेहूं की बजाय आटा मिलेगा, कौन सा काम करवाना होगा, इस वीडियो में आपको बताएंगे। इसके अलावा अगर आपके पास भी है पाँच सौ रुपए या फिर दो हजार रुपए के नोट तो हो जाइए सावधान। आरबीआई ने अभी अभी कर दिया है नया नियम लागू, अब नहीं चल पाएंगे ये नोट, जानिए क्या है नियम। दोस्तों अगर आपके पास भी पाँच सौ रुपए, सौ रुपए या फिर दो हजार रुपए तक का भी नोट है तो सतर्क हो जाइए, क्योंकि अभी अभी इनको लेकर आरबीआई ने बहुत बड़ा बदलाव कर दिया है। तो दोस्तों क्या बदलाव हुआ है इसकी भी जानकारी जानेंगे। इसके अलावा बड़ी खुशखबरी, अब महज पांच सौ रुपए में मिलेगा रसोई गैस सिलेंडर, यहां की सरकार ने कर दिया बड़ा ऐलान। दरअसल अगर आप भी यहां पर महिला हैं या फिर अगर आपके घर में कोई भी महिला है, आपकी माता जी हैं, बहन जी हैं, और अगर आप यहां पर घरों में खाना बनाने के लिए रसोई गैस सिलेंडर का इस्तेमाल करती हैं तो आखिरकार यहां पर कहां के लोगों को पाँच सौ रुपये में यह रसोई गैस सिलेंडर मिलेगा, कैसे मिलेगा और किन राज्य के लोगों को मिलेगा, इसकी आपको पूरी जानकारी देंगे। इसके अलावा अभी अभी संपूर्ण देशवासियों के लिए आई बड़ी खबर, देश में हुई एक बड़ी घटना, देशवासियों को लगा बड़ा झटका। जी हां दोस्तों, अभी अभी की बड़ी खबर आ रही है, इस वक्त की ताजा अपडेट है, क्योंकि अभी अभी एक बहुत भयंकर घटना हो चुकी है, एक बड़ा हादसा हुआ है जिसके चलते देशवासियों के लिए बहुत ही बुरी अपडेट आई है। इसके अलावा दूध के बाद अब महंगी हुई दाल, कीमत में सौ रुपए की हुई बढ़ोतरी, जान लीजिए क्या है ताजा भाव। तो दोस्तों दूध के बाद दालों की भी कीमतों में अब यहां पर इजाफा होने लगा है। तो ताजा रेट, ताजा कीमतें आपको बताया जाएगा कितने रुपए तक का इजाफा हुआ है। इसके अलावा इस सरकारी स्कीम में तुरंत करवाएं निवेश, एक बार निवेश करते ही हर महीने मिलेंगे नौ हजार रुपए। दरअसल अगर आप भी यहाँ पर कोई भी सरकारी योजना का फायदा अभी तक आपको नहीं मिला है तो सरकार एक नई योजना लेकर आई है जिसमें आपको महज एक बार यहाँ पर अपना पंजीकरण करवाना है और हर महीने नौ हजार रुपये आपको मिलेगा। तो कौन सी योजना है इसकी भी जानकारी दी जाएगी। इसके अलावा अगली बड़ी खबर, मात्र पांच सौ निन्यानबे रुपए में मिल रहा है चौबीस हजार रुपए वाला ये स्मार्टफोन, तुरंत करवा लीजिए बुकिंग। दरअसल वैलेंटाइन डे के मौके पर यहां पर एक बम्पर ऑफर चल रहा है जिसमें आपको छह जीबी रैम वाला फाइव जी स्मार्टफोन महज पाँच सौ निन्यानबे रुपए में मिल रहा है। तो कैसे ये आप भी बुक करवा सकते हैं और कहां पर मिल रहा है, वीडियो में आपको पूरी जानकारी बताई जाएगी। इसी के साथ किसानों के लिए सर, सरकार ने खोला पिटारा, फ्री बोरिंग योजना के तहत किसानों को मिलेंगे दस हजार रुपए, जाने कैसे करना है आवेदन। दरअसल अगर आपके घर में यहाँ पर बोरिंग नहीं है, मतलब कि यहाँ पर हैंडपंप नहीं है, नल नहीं लगा है, तो अब सरकार अब आपको बोरिंग योजना के तहत फ्री में दस हजार रुपए का फायदा दे रही है। तो कैसे दोस्तों ये अनुदान आपको मिलेगा, कैसे आवेदन करवाना होगा, इसकी भी जानकारी शुरू से आखिरी तक आपको वीडियो में बने रहना है, पूरी जानकारी आपको मिलेगी।
साथ ही में अगली बड़ी खबर, बिजली बिल उपभोक्ताओं को लगा बड़ा झटका, इतने पैसे की होने जा रही है बिजली महंगी। जान लीजिए कहां के लोगों के लिए होने वाली है महंगाई। अगर आपके भी घरों में बिजली का कनेक्शन है तो अभी अभी बिजली विभाग की ओर से एक बड़ा झटका दिया गया है। तो कहां के लोगों के लिए और कितने रुपए यहां पर जो है बिजली की बिलों में महंगाई होगी, ताजा रेट इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। इसी के साथ मौसम विभाग देश के आईएमडी की ओर से आई बड़ी अपडेट, मौसम फिर से लेने वाला है करवट, बारिश और बर्फबारी का जारी हुआ है अलर्ट। जान लीजिए अपने शहर के ताजा हाल। तो आपको ताजा मौसम के हाल आपके राज्य आपके शहर के भी बताएंगे, कहां पर बारिश और बर्फबारी के साथ साथ करवट लेने वाला है मौसम, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। साथ ही में सरकार अब आठवीं पास, दसवीं पास एवं बारहवीं पास महिला और पुरुषों को मिले देगी नौकरी। हर परिवार के एक सदस्य को अब मिलेगी नौकरी। तो दोस्तों अगर आप भी यहाँ पर पढ़े लिखे हैं तो कैसे और कहाँ के लोगों को मिलेगा, कैसे इस वीडियो में आपको बताया जाएगा, पंजीकरण करवाना है, इसकी पूरी जानकारी संपूर्ण तरीका आपको जानने को मिलेगा। इसके अलावा Aadhaar card, PAN card, ration card के साथ साथ देशवासियों के लिए संपूर्ण महिला पुरुष छात्र छात्राओं के लिए भी बड़ी खबर आई है। पेट्रोल डीजल सोना चांदी के भी ताजा रेट इस वीडियो में आपको जानने को मिलेंगे। वीडियो को जानने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल की घंटी को ऑल पर सिलेक्ट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। आरबीआई की ओर से बड़ी अपडेट दी गई है। आरबीआई ने लागू किया है नया नियम, अब नहीं चल पाएंगे ये नोट, जानिए क्या है नियम। जी हां दोस्तों, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से नया नियम लागू होने के बाद नकली नोटों को लेकर बड़ी खबर आ रही है। नई व्यवस्था के तहत देश के केंद्रीय बैंक की ओर से जितने भी अब यहाँ पर शहरों में कोई भी यहाँ पर नकली नोट यहाँ पर लेकर आता है बैंकों में, तो अब उसको बड़ा झटका लगेगा, क्योंकि अब आरबीआई के डिप्टी गवर्नर टी रविशंकर ने कहा है कि सिक्का निकालने वाली मशीन में नकली नोट जाने के मामले को देखते हुए यूपीआई बेस्ड ऑप्शन को अब अपनाने का फैसला किया गया है। उन्होंने कहा है कि जो भी अब नकली नोट लेकर यहां पर एटीएम में यहां पर जाते हैं तो अब उन सभी को बड़ा झटका लगेगा, क्योंकि यहां पर अभी तक क्या होता था कि नकली नोट को ले जाकर यहां पर एटीएम मशीन में डालकर उसका एक्सचेंज करवा लेते थे, लेकिन अब आरबीआई ने बड़ा बदलाव कर दिया है, नकली नोटों पर नया नियम लागू कर दिया है। अगर आपके पास भी कटा फटा नोट भी है तो भी अब यहाँ पर आप एटीएम के माध्यम से उसका एक्सचेंज नहीं करवा पाएंगे। इसी के साथ नेक्स्ट बड़ी खबर, राशन कार्ड धारकों के लिए खुशखबरी, अब गेहूं की बजाय सीधे मिलेगा आटा, बस करना होगा ये काम। जी हां दोस्तों, यदि आप राशन कार्ड धारक हैं तो अब आपको गेहूं नहीं मिलेगा बल्कि सीधे आटा मिलेगा। जी हां, सरकार की ओर से अब आपको गेहूं का आटा दिया जाएगा। आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। दरअसल हरियाणा सरकार ने राशन के नियमों में बड़ा बदलाव कर दिया है। सरकार की तरफ से किए गए बदलाव के बाद कुछ जिलों में गरीबों को गेहूं की बजाय अब सीधे आटा देने का फैसला किया गया है। हालांकि किसानों के लिए और साथ ही गरीबों के लिए प्रति किलो के हिसाब से ये कीमत जो है तय की गई है। पहले चरण में हरियाणा के कुछ जिलों में ही इस योजना को पहले लागू किया जाएगा। बताया जा रहा है कि तीन रुपये प्रति किलो के हिसाब से ये आटा मिलेगा। इसी के साथ नेक्स्ट बड़ी अपडेट, पचहत्तर हजार रुपए वाली दो पहिया गाड़ी मिल रही है आधे से भी कम में, उठा लीजिए फटाफट से मौके का फायदा।
दरअसल दोस्तों, यहाँ पर हीरो की स्प्लेंडर प्लस बाइक, जिसकी कीमत यहाँ पर वर्तमान में पचहत्तर हज़ार रुपये है, लेकिन उसे आप आधे से भी कम में खरीद सकते हैं। जी हाँ, देश की सबसे बड़ी यहाँ पर two wheeler company Hero motor corp की ओर से स्प्लेंडर प्लस को ये बेहद ही सस्ते में बेचा जा रहा है। ये जो कीमत है आपको यहाँ पर मार्केट में मिलेगी, शोरूम में अगर जाएंगे आप तो पचहत्तर हज़ार मिलेगी, लेकिन ये कंपनी जो है अभी आपको यहाँ पर महज पच्चीस से तीस हज़ार रुपये में Hero Splendor plus second hand गाड़ियाँ बेच रही है, जिसमें आपके यहाँ पर सेल लगी हुई है। बाइक्स फॉर सेल वेबसाइट पर जाकर महज पच्चीस से तीस हज़ार रुपये में, मतलब कि आधे से भी कम कीमत में 2016 का ये मॉडल खरीद सकते हैं। इसी के साथ नेक्स्ट बड़ी अपडेट की बात करें, दूध के बाद अब महंगी हुई दाल, कीमतों में सौ रुपए तक की हो गई बढ़ोतरी, जानिए ताजा भाव। जी हाँ दोस्तों, दूध, दही, गेहूं और आटा के साथ साथ खाने पीने की हर चीज़ें महंगी होती जा रही हैं। इससे आम जनता का बगड़ बजट बिगड़ता जा रहा है। जी हाँ, मध्य प्रदेश में स्थित इंदौर जिले में यहाँ पर दूध के बाद अब अरहर यानी तुअर की दाल के भाव में भी सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से तेजी आ गई है। इसके अलावा चना की दाल की बात करें तो प्रति क्विंटल के हिसाब से पचास रुपये का इजाफा हुआ है। मसूर की दाल में भी पचास रुपये प्रति क्विंटल का इजाफा हो, होने के बाद सत्तावन सौ रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंच गया है। इसके अलावा तुअर की दाल चौंसठ सौ से बढ़कर बहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल के दाल तिलहन बाजार में ये मंडी भाव चल रहा है। इसी के साथ नेक्स्ट बड़ी अपडेट, अगले महीने से बड़ी खुशखबरी, महज पांच सौ रुपए में मिलेगा रसोई गैस सिलेंडर, यहां की सरकार ने कर दिया ऐलान। दरअसल दोस्तों, रसोई गैस सिलेंडर ग्राहकों के लिए बड़ी खबर आई है। अगर आप भी रसोई गैस सिलेंडर में घरों में खाना बनाते हैं तो देश में अब यहाँ पर रसोई गैस सिलेंडर, जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा, बहुत ही महंगा हो रहा है। ऐसे में यहाँ पर ये राज्य सरकार महज आपको पाँच सौ रुपये में रसोई गैस सिलेंडर दे रही है। दरअसल दोस्तों, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ऐलान किया है कि अप्रैल दो हज़ार तेईस से जनता को महज पाँच सौ रुपये में साल के बारह रसोई गैस सिलेंडर दिए जाएंगे। मिली जानकारी के अनुसार राजस्थान का बजट 8 फरवरी यानी बुधवार को पेश किया जाएगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इस बारे में पहले ही जानकारी दे दी थी। ऐसे में यहाँ पर खबर आ रही है कि अप्रैल की एक तारीख से ही यहाँ पर आम जनता को, महिलाओं को, बुजुर्गों को, गरीबों को, सभी को महज पाँच सौ रुपए में ये रसोई गैस सिलेंडर सालाना बारह गैस सिलेंडर मिलेंगे। तो दोस्तों, आप किस राज्य के हैं कमेंट करके जरूर बताइए। इसी के बीच अगली बड़ी खबर, फ्री बोरिंग योजना के तहत किसानों को मिलेगा दस हजार रुपए का फायदा, जान लीजिए कैसे करवाना है आवेदन। दरअसल दोस्तों, केंद्र सरकार की तरह ही यूपी सरकार भी अब किसानों के लिए कई तरीके की योजनाएं लेकर आ चुकी है। ऐसे ही राज्य सरकार की ओर से एक छोटे सीमांत किसानों के लिए फ्री बोरिंग योजना की शुरुआत की गई है, जिसके तहत जिन किसानों का न्यूनतम जोत सीमा पॉइंट टू हेक्टेयर यानी दशमलव दो हेक्टेयर है, उन्हें यहाँ पर फ्री में बोरिंग का लाभ दिया जाएगा। इसके लिए उन किसानों को पाँच हजार रुपये का अनुदान मिलेगा लघु किसानों को, साथ ही सात हजार रुपये का अनुदान अनुसूचित जाति और जनजाति के लोगों को मिलेगा। इसके अलावा ताल्लुक ताल्लुक में रहने वाले किसानों को दस हजार रुपये का अनुदान मिलेगा। तो अगर आप भी यहाँ पर अनुदान लेकर बोरिंग लगवाना चाहते हैं, आपके खेतों में बोरिंग नहीं है, तो आप इसका फायदा ले सकते हैं। इसी बीच अगली बड़ी खबर, बिजली होने जा रही है महंगी, आम जनता को लगेगा बड़ा झटका। दरअसल दोस्तों 90 पैसे प्रति यूनिट की बिजली के बिलों में इजाफा होने वाला है, क्योंकि भाई और बहनों नई दरों पर यहां पर 21 को बड़ा फैसला होने वाला है। 21 फरवरी को बिजली बोर्ड की ओर से बताया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में एक बार फिर से बिजली के बिलों में इजाफा हो सकता है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में भी बिजली बिल महंगा हो सकता है। बिजली की यहाँ पर दरों में नब्बे पैसे की यहाँ पर प्रति यूनिट के हिसाब से बिजली बोर्ड की ओर से प्रस्ताव दिया गया है रेट बढ़ाने का। तो दोस्तों आप किस राज्य के हैं, अपने राय, अपने राज्य का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, ताकि हम आपके उस राज्य से संबंधित सभी बड़ी खबरों की जानकारियां आगे वीडियो में हम संबंधित लेकर आते रहें।